Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का pattern शेयर करने जा रही हूँ। इस pattern को आप लेडीज़ के ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस pattern को Border के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये pattern आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये pattern बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे। फंदे डालने के बाद हमारा ये pattern बनना स्टार्ट होता है। तो देखिए सबसे पहले हमने दो बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी। अब देखिए फ्रंट साइड से pattern की फर्स्ट बेस रो। अब देखिए फर्स्ट बेस रो बनाएंगे सबसे पहले फ्रंट साइड से। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद देखिए फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट बेस रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम सीधे बुनते जाएंगे और फर्स्ट रो को हम कंप्लीट कर लेंगे। ये फर्स्ट बेस रो है हमारी फंदे डालने के बाद। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड बेस रो। अब सेकंड बेस रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे और देखिए रॉन्ग साइड से हमने सेकंड बेस रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमने सेकंड बेस रो को सीधा बुन लेना है। इस तरीके से सीधा बुनते हुए हम सेकंड बेस रो को कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से pattern की फर्स्ट रो। अब देखिए फ्रंट साइड से अब हमारी दो बेस रो बनाने के बाद pattern की फर्स्ट रो आ जाएगी। पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये दो फंदे हमने उल्टे बुन दिए, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए और नौ फंदे सीधे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। ये देखिए ये नौ फंदे हमने सीधे बुन दिए। फिर धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए, एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए और नौ फंदे सीधे। ये देखिए नौ फंदे हमने सीधे बुने। फिर धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे हमने फर्स्ट रो में यही प्रोसेस रिपीट करते जाना है और लास्ट में देखिए दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी pattern की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए स्टार्टिंग में देखिए एक फंदा सीधा आया और दो फंदे उल्टे। ये देखिए शुरू में भी एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे और उसके बाद हमारा ये pattern बनना स्टार्ट हुआ। एक, एक फंदा सीधा, एक जाली, फिर नौ फंदे सीधे, फिर एक जाली आई, एक फंदा सीधा, एक जाली, फिर नौ फंदे सीधे, फिर एक जाली डाली, एक फंदा सीधा बुना और फिर लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ गया। इस तरीके से हमारी फ्रंट साइड से pattern की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब देखिए सेकंड रो में पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। पूरे pattern में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी pattern की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए और एक फंदा सीधा आ जाएगा। धागा अपनी साइड करेंगे, नौ फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। ये नौ फंदे हमारे उल्टे आ गए। धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, नौ फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। नौ फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा, और लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी pattern की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने फोर्थ रो को सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर एक जाली डालेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे सीधे बुन लेने।
धागा अपनी साइड करेंगे, नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। नौ फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक, दो, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड एक जाली डालने के लिए दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड नौ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। नौ फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे सीधे बुने, धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए एक फंदा सीधा। लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी pattern की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सिक्स रो को सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी pattern की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक जाली डालेंगे और नेक्स्ट हमने तीन फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा पीछे ही रहेगा। अब देखिए नेक्स्ट हमने नौ फंदों में pattern डालना है। तो देखिए जो पहला फंदा है उसके ऊपर से उतार के इन आठ फंदों को स्लिप करेंगे। तो देखिए पहला फंदा छोड़ के देखिए नेक्स्ट फंदा उठाया, इसके ऊपर से स्लिप कर दिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। अब देखिए आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के हमने आठ फंदों को स्लिप कर दिया। धागा अपनी साइड करेंगे और इस फंदे को जो सिलाई में एक फंदा है इसको उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए, अब देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदे सीधे बुन लेने हैं। एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए, तो देखिए जो फंदे हमारे यहाँ पे घटे हैं वो दोनों साइड से हमारे जाली से बढ़ के कंप्लीट हो गए। अब देखिए यहाँ पे ये टोटल हमारे नौ फंदे हो गए। अब देखिए यहाँ पे हम काउंट करेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। ये देखिए ये टोटल हमारे नौ फंदे हो गए। फिर देखिए एक जाली डालेंगे और देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हम नौ फंदों में pattern डालेंगे। तो देखिए आगे के फंदे के ऊपर से पीछे के आठ फंदे उतार के स्लिप करेंगे। एक एक करके हमने इन फंदों को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए हमने आठ फंदों को स्लिप कर दिया। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए फिर धागा हमने पीछे कर लेना है और देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, एक जाली डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा। इस तरीके से धागा अपनी साइड, लास्ट में दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी pattern की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से एट्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा pattern रिपीट होगा। नाइन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक जाली डालेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने नौ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। नौ फंदे सीधे। नौ फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, एक जाली डालने के लिए एक फंदा सीधा, फिर एक जाली डालेंगे और नेक्स्ट हमने नौ फंदे सीधे बुन लेने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। नौ फंदे सीधे, धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए एक फंदा सीधा आ जाएगा और लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। नाइन्थ रो में हमारा pattern रिपीट हो रहा था। नाइन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब हमने अपने pattern को ऐसे ही रिपीट करते जाना है और बनके देखिए हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान pattern है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.